जय माँ मातंगी मेरे प्रिय साधकों और दर्शकों, आज एक और स्वयं सिद्ध Bangali Mantra लेकर आप सभी के सामने उपस्थित हुआ हूँ। और आज का यह मंत्र हर एक साधक के पास होना चाहिए। और क्यों जरूरी है? क्योंकि मैं हमेशा आप लोगों से कहता आया हूँ कि एक साधक बनने के लिए उसके पास कम से कम बेसिक नॉलेज तो भी होना चाहिए। एक छोटा मोटा अगर साधक भी बनना है तो भी उसके पास बेसिक नॉलेज होना चाहिए। अगर आपके पास खुद के बचाव के मंत्र नहीं होंगे, अगर आप खुद का बचाव नहीं कर पाएंगे तो आप दूसरों का क्या भला करोगे जब आप खुद का ही बचाव नहीं कर सकते हैं। देखिए, आजकल तो झोला छाप तांत्रिक आपको बहुत मिल जाएंगे, हर गली गली में मिल जाएंगे, है ना। और आजकल यूट्यूब पर भी बहुत सारे आपको झोला छाप तांत्रिक मिल जाएंगे। और हमारे स्वयं सिद्ध बंगाली मंत्रों को कॉपी करने वाले भी बहुत मिलेंगे, हमारे मंत्रों को, हमारे वीडियो को कॉपी करने वाले भी बहुत मिलते हैं। तो आप सोचिए, ये झोला छाप जो हमारे ही मंत्र उठाकर पब्लिश कर रहे हैं तो इनसे क्या ज्ञान मिलेगा। तो कहने का मतलब यही है, एक सफल साधक बने, एक अच्छा साधक बने, झोला छाप ना बने, ठीक है ना। Aghor Marg ने हमेशा आप लोगों को एक सीधा रास्ता बताया है, शॉर्टकट रास्ता हमने आपको कभी नहीं बताया। शॉर्टकट रास्ता हमेशा जो है जीवन में नुकसान देता है। शॉर्टकट रास्ता आपसे एक मोटी भरपाई वसूल करता है और ये होता ही है। शॉर्टकट रास्ता अगर आप अपनाओगे तो उसकी भारी कीमत आपको चुकाना पड़ता है। तो आज जो मैं मंत्र आप लोगों को देने जा रहा हूँ, यह मंत्र आप लोगों के बहुत काम आएगा। और याद रखिए, इसको कब और कैसे प्रयोग करना है ध्यान से सुनिए। जैसे मान लीजिए आप कोई साधना करने जा रहे हैं, कोई उग्र साधना हो, तब भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। या फिर आप कोई उग्र क्रिया करने जा रहे हैं, उग्र क्रियाएं समझ लीजिए, उग्र क्रियाएं में बहुत सारी क्रियाएं होती है, उच्चाटन होता है, विदेशन होता है, स्तंभन भी होता है, मारन आदि ये सब प्रयोग होते हैं। तो उच्चाटन क्रियाएं अगर जब आप करते हैं तो उच्चाटन क्रियाओं में भी जो है अनेक शक्ति आपको घेरती है, ये याद रखिएगा। क्योंकि कोई भी क्रिया सिर्फ मंत्रों से नहीं चलती, मंत्रों से शक्तियों का आह्वान होता है, मंत्रों से शक्ति आकर्षित होती है और फिर आपका कार्य करती है, जिसे आप ऊर्जा कह सकते हैं। नेगेटिव एनर्जी को, पॉजिटिव एनर्जी को, है ना। पॉजिटिव मंत्र होगा तो पॉजिटिव एनर्जी आएंगी, नेगेटिव मंत्र होगा तो नेगेटिव एनर्जी आएंगी। मतलब अगर आप सकारात्मक क्रिया कर रहे हैं तो सकारात्मक शक्ति आएगी, नकारात्मक क्रिया कर रहे हैं तो नकारात्मक ऊर्जा आपके पास आएगी। आप चाहे साधना कर रहे हो या कोई उग्र क्रिया कर रहे हो, चाहे वो क्रिया सकारात्मक हो या नकारात्मक हो, या आपकी जो साधना है वो सकारात्मक हो या नकारात्मक हो, मतलब सात्विक साधना हो, तामसिक हो, तब भी आपको इस मंत्र की जरूरत पड़ेगी। अब सात्विक साधना में मान लीजिए आप कोई उग्र साधना कर रहे हैं, जैसे भैरव जी की साधना कर रहे हैं, ये उग्र साधना में आती है। तो अगर आप भैरव जी की साधना कर रहे हैं तब भी इसका आपको जो है जरूरत पड़ेगा। तो यह जो मंत्र है आपकी सुरक्षा करेगा। देखिए, जब आप कोई भी मंत्र जाप कर रहे हो या कोई साधना कर रहे हो या कोई उग्र क्रियाएं कर रहे हैं, तो ऐसे समय में जिन शक्तियों का आप आह्वान कर रहे हैं उसकी विपरीत शक्तियां भी जो है आपके आसपास आती हैं। तो जो विपरीत शक्तियां हैं आपका कार्य ना हो इसलिए भी विघ्न डालने की कोशिश करती है। और कई बार जो आपके मंत्रों से आकर्षित होकर शक्ति आई है वो भी आपको परेशान करने की कोशिश करती है। मतलब उनका उद्देश्य ये होता है, हम तुम्हारे नौकर थोड़ी है कि तुम हमको काम बता रहे हो, तो वो आपको भगाने की कोशिश करती है। मतलब ये वही बात है जिसकी लाठी उसका भैंस। मतलब अगर आप पावरफुल बन गए तो वो आपका काम करेगी, अगर आप डरपोक बन गए तो आप भाग जाएंगे और वो आपके कार्य से बच जाएगी। तो यही है, जो बलशाली होगा वो झुके, उसके सामने दूसरी पार्टी झुकेंगी। मतलब अगर आप मजबूत रहे तो आने वाली जो शक्तियां हैं आपके सामने वो आपसे प्रभावित हो जाएंगी और आपका कार्य करेगी। अगर आप भयभीत हो जाते हैं या भाग जाते हैं या फिर भय के कारण आपकी तबीयत बिगड़ जाती है तो आप साधना या वो क्रिया छोड़ देंगे और ऐसे में क्या होगा, जो शक्ति जो चाहती थी वो अपने उद्देश्य में सफल हो जाएंगी। तो इसीलिए यह मंत्र जो है आपके हमेशा काम आने वाला है और एक साधक के पास होना चाहिए। ये स्वयं सिद्ध मंत्र है और इसका प्रयोग आप कैसे करेंगे ये याद रखिए। जब भी आप कोई क्रिया करने जा रहे हो या कोई भी साधना करने जा रहे हो तो इसमें जो है आपको इस मंत्र को पढ़ना है। पांच बार आप पढ़ेंगे, पांच बार अपने शरीर पे फूंक मारेंगे तो ये आपके शरीर की सुरक्षा करेगा। या फिर आपके पास कोई नींबू हो छोटा सा, उस नींबू के ऊपर पांच बार मंत्र पढ़ेंगे, पांच बार फूंक मारेंगे तो नींबू जो है सात दिनों तक आपकी रक्षा करेगा। शरीर में मारा हुआ जो फूंक है वो सिर्फ चौबीस घंटे के लिए रक्षा करेगा। और नींबू पे मारा हुआ जो मंत्र है, अभिमंत्रित नींबू है, वो सात दिन तक जो है आपकी सुरक्षा करेगा। इसके अलावा एक दूसरा है, अगर आप मान लीजिए पीपल के लकड़ी का एक टुकड़ा ले लेते हैं, उसकी गुटी का बना लेते हैं और उसके ऊपर इस मंत्र को अभिमंत्रित करते हैं और वो गुटी का धारण कर लेते हैं अपने गले में, तो वो गुटी का आपको पूरे इकतीस दिनों तक आपकी सुरक्षा करेगा। अब मान लीजिए आपकी कोई ऐसी साधना हो जो इकतीस दिन में पूरी नहीं होने वाली है, तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने की अगर कोई साधना है, तो ऐसे समय में आप क्या करेंगे, तब आपको क्या करना है, बरगद के पेड़ की जटा लानी है, एक इंच लगभग, ठीक है। किसी भी शुक्रवार के दिन ला सकते हैं या फिर पहले से लाकर भी रख सकते हैं, ठीक है। जरूरत पड़ने के समय आप उस बरगद की जटा के ऊपर इस मंत्र को सात बार पढ़ेंगे, सात फूंक मारेंगे, तो यह जो जटा है इसे आप गले में धारण कर लो या फिर लेफ्ट भुजा में धारण कर लो अपने हाथ के, तो ये आपको छः महीने तक सुरक्षा प्रदान करेगा। तो आप कोई भी उग्र साधना या क्रिया करेंगे तो छः महीने तक आपको किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा। देखिए, साधना करने में जो एनर्जी आती है, वो एनर्जी आपके शरीर को अगर टच करती है तो आपको हंड्रेड परसेंट नुकसान होना है। तो ऐसे नुकसान से बचाने के लिए यह मंत्र है। और आजकल जो है, इस तरह के मंत्र आपको कोई नहीं देता है, बेसिक ज्ञान कोई नहीं सिखाता है। मैंने चौदह साल गुरुजी की सेवा की है, गुरुजी के शरण में रह के चौदह साल साधनाएँ की, ज्ञान प्राप्त किया, तब जाके यहाँ पर मैं हूँ। और लोग आजकल जो है शॉर्टकट रास्ता अपनाते। देखिए, शॉर्टकट रास्ता कभी भी जो है आपको एक सफल साधक नहीं बना सकता। और भटकने वाले साधक, भटकने वाले भक्त कभी अपने सही मार्ग पर नहीं पहुँच सकते। देखिए, बहुत से लोग हैं अपने स्वार्थवश जो है भगवान को बदलते, बार बार भगवान को बदलते हैं। कुछ लोग बार बार गुरु को बदलते। इन सब कृत्य से जो है इंसान के ऊपर दोष लगता है और ये दोष जो है पीछा नहीं छोड़ता। इसलिए बार बार गुरु ना बदले, बार बार जो है भगवान को ना बदले, है ना। जिस भगवान को पूछते हैं उन पे ही अपनी पूर्ण श्रद्धा रखे तो आपके जीवन में जरूर बदलाव आएगा। आपके जो गुरु है उनके ऊपर पूर्ण श्रद्धा रखे। अगर आप लालच में इधर उधर भटकेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपका नुकसान होता है। और क्या होता है, जैसे आप जिस गुरु के पास है वहां से आपको जो मिल रहा था वो तो आप ग्रहण कर रहे थे, लेकिन आप लालच में, ज्यादा पाने के लालच में उस गुरु का त्याग करके दूसरे गुरु के पास जाते हैं, ऐसे भटकते आठ दस गुरु के पास चले जाते हैं और आखिरी में आपको पछतावा होता है, अरे इन सबसे तो अच्छे मेरे वही गुरु थे जहां मैं सीख रहा था। और फिर क्या होता है, आपके वापसी का, वापस आने का जो रास्ता है ना, वो बंद हो जाता है। तो सोच समझ के फैसले ले। गुरु बदलने से भी गुरु का दोष लगता है, तो ऐसे क्रिया ना करें आप लोग। हम आपको समझाते हैं, हमेशा समझाते आए हैं, गुरु बदलना बहुत बड़ा दोष होता है, ठीक है। मंत्र आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं, यही वो चमत्कारी मंत्र है, स्वयं सिद्ध मंत्र है। इसे केवल कंठस्थ कर लो, हमेशा आपके जीवन में काम आएगा, हर साधना में आपके काम आएगा। आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा देखिए कमेंट करके बताइए। आप लोग कमेंट नहीं करते, वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, वीडियो को स्किप करके देखते हैं, इसमें नुकसान आपका है, बहुत सारी जानकारी आपसे छूट जाती है। देखिए, हम वीडियो में केवल उतना ही बोलते हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो। ज़्यादा वीडियो हम लंबा नहीं बनाते, हमारी कोशिश नहीं होती है कि हम ज़्यादा लंबा वीडियो बनाएं। हमारी कोशिश ये होती है कि जितना कम शब्दों में हम आपको समझा सके, जितना छोटा वीडियो बन जाए, वही हमारा प्रयास रहता है। उसके बावजूद आप लोग स्किप करके देखते हैं, नुकसान आपका है। कभी आप किसी मुसीबत में फंस जाए और आप हमारे वीडियो अगर पूरा देखते हो तो उसमें से कोई ऐसी बात हो जो आपको ध्यान आ जाए और आप उस मुसीबत से निकल जाए, उस मुसीबत से निकलने का रास्ता मिल जाए, और मिलेगा, लेकिन आपने वीडियो पूरा देखना चाहिए। देखिए, मुसीबत साधना क्षेत्र में अगर आप है तो मुसीबत हंड्रेड परसेंट आपके जीवन में आना है। एक साधक के जीवन में विघ्न आना साधारण बात है, है ना। ये बोनस में मिलता है एक साधक को विघ्न, तो इसलिए वीडियो पूरा सुना करें, पूरा देखा करें।
और आप लोग कमेंट नहीं करते, वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, इसलिए मैंने वीडियो बनाना भी कम कर दिया है। देखिए, पहले मैं रोज, हर रोज एक एक वीडियो डाल रहा था, लेकिन आप लोग वैसा रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हैं, वैसा सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो फिर क्यों आप लोगों के लिए मैं वीडियो बनाऊं। चलिए फिर मिलूंगा किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय मां मातंगी, जय मां छिन्नमस्ता, जय मां बगलामुखी मेरे प्रिय साधकों और दर्शकों।